ਇੱਕ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਗਿਣੋ ਤਾਂ ਕਲੇਜਾ ਚਿਰਾ ਜਾਂਦਾ ਚਿਰਾ।
ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਨੂੰ ਵੀ ਜਿੰਦਾ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਤੇਲ ਡਾਲ ਕੇ ਜਲਾ ਦਿੱਤਾ।
ਕਿਉਂ 84 ਭੁੱਲੀਏ ਜੀ?
सिखों को ही मारा और लूट लिया सब सिखों को, घर लूट लिए, आग लगा दी।
कत्लेआम होता रहा, बहन बेटियों की इज्जतें लूटती रही।
ਬਹੁਤ ਹੀ ਭਿਆਨਕ ਦ੍ਰਿਸ਼ ਸੀਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਵੀ ਦਿਲ ਕੰਬ ਜਾਂਦਾ।
वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। मैं Sardar Inderpreet Singh, founder Global Middas Foundation, जो हमारी Charitable Organization है, और ग्लोबल मिडास कैपिटल जो हमारा प्रोडक्शन हाउस है। इसके अंदर मैं आप सबसे share करना चाहूँगा कि हमने जो एक साल की रिसर्च और बड़ी जुस्तोजहद के बाद 1984 Genocide of Sikhs, 38 years of injustice and crime against humanity जो अपनी डॉक्यूमेंट्री बनाई थी, जिस डॉक्यूमेंट्री के अंदर हम लोगों ने एक तो ऐसे दिल्ली के अंदर अलग अलग जगहों पे रहते हुए 1984 के जेनोसाइड विक्टिम्स जो सरवाइव किए उन लोगों से इंटरव्यू ली, समझा कि उस दिन क्या हुआ, उन थर्टी फर्स्ट अक्टूबर से लेकर वो सात नवंबर तक जब दिल्ली पूरी जलती रही। उसके साथ में ऐसे सोशल एक्टिविस्ट जिन लोगों से हमने पूछा है कि कानूनी तरीके से और इंसाफ दिलाने में और साथ में रिहेबिलिटेशन में अभी तक ये अठतीस साल के बाद हम कहाँ खड़े हैं, और साथ ही साथ में हम लोगों ने जो लीगल प्रोसीडिंग्स हैं उन प्रोसीडिंग्स के अंदर क्या दिक्कतें आ रही हैं, उसके लिए जो वकील ऐसे केसेस लड़ रहे हैं उनकी भी डॉक्यूमेंट्री में रिकॉर्ड करके दिखाया है। तो जब ये हमने डॉक्यूमेंट्री बनाई तो इसमें हमारा ऑब्जेक्टिव था कि अठतीस साल के बाद आज क्या इन लोगों की रिहेबिलिटेशन हो चुकी है, क्या इन लोगों के पास फैमिलीज के अंदर इनकम है, बच्चों के पास पढ़ाई है, घर के अंदर कोई एम्प्लॉयमेंट है, साथ में जो सरकारों ने वादे करे वो इनको मिले। इसी तरीके से जो रिलीजियस और पॉलिटिकल लीडरशिप है जो हमारे सिखों की है, उन लोगों ने कितनी हेल्प करी और किस तरीके से इन लोगों को दोबारा अपनी लाइफ में खड़े करने में हेल्प पहुंचाया। तो जब ये सारी चीज़ें हम लोगों ने रिकॉर्ड करी और हम लोगों को इसके बाद काफ़ी ऐसे थ्रेट मिले, साथ में हमारे ऊपर पर्सनली काफ़ी ऐसे अटैक भी हुए जहाँ पर हमें प्रेशराइज करा गया कि ये जो डॉक्यूमेंट्री है इसको public डोमेन में ना निकाला जाए। फिर हमने दिल्ली के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जब ये सनसनीखेज खुलासा करा कि अठतीस साल के बाद जो अठतीस साल से बताया गया है कि रिहेबिलिटेशन हो चुकी है, तो वो रिहेबिलिटेशन के नाम पर कुछ भी नहीं है। 99% ऐसे 1984 के जेनोसाइड के विक्टिम्स आज बेसिक नेसेसिटीज़ से परेशान हैं।
और उनकी अपनी ज़बानी जब आप ये डॉक्यूमेंट्री देखेंगे तब आपको पता चलेगा कि कोसों दूर है असलियत जो समाज के सामने अठतीस साल से दिखाई गई है। इसको फिर हम लोगों ने जब कोशिश करी कि ये एक लाइफ का और सिखों का बहुत इम्पोर्टेंट इतिहास है जिसके अंदर ये घटना इनके साथ घटी, तो उसके लिए जब हम लोगों ने काफ़ी ऐसे पॉपुलर ओटीटी प्लेटफॉर्म्स को अप्रोच करा कि ऐसी डॉक्यूमेंट्री निकालनी चाहिए जिसके बाद लोगों को पता चले कि किस तरीके से Injustice हुआ हर लेवल पर। बट ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि हमारी कई मेहनतों के बाद भी किसी भी ओटीटी प्लेटफॉर्म ने, क्योंकि ये एक पॉलिटिकल रुख ले सकता है, निकालने से इसको मना कर दिया। अब उसके बाद भी जब ये थर्टी फर्स्ट अक्टूबर अब आने वाली है, दुनिया भर के अंदर दोबारा से वो सात दिन दिल्ली के कहर के दिखाए जाएंगे और दोबारा याद करा जाएगा जिन लोगों के साथ ये नाइंसाफ़ी हुई। और अभी भी लेटेस्टली हमें दोबारा से प्रेशराइज और दोबारा से कुछ अटैक हुए कि ये डॉक्यूमेंट्री अब बिल्कुल भी आगे ना निकले, क्योंकि वो दिन करीब आ रहे हैं जब ये घटनाएं घटी थी। तो हम लोगों ने ये सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए और अपनी जिम्मेदारी समझते हुए कि समाज के सामने बहुत ज़रूरी है कि ये पहलू दिखाना, और क्योंकि इंडिपेंडेंट फिल्म मेकिंग के थ्रू आप दुनिया भर के सामने सच्चाई ला सकते हैं, तो हम किसी चीज़ को ना बताएं, बल्कि जिनके साथ बीती है या जो सोशल एक्टिविस्ट या जो ऐसी कानूनी लड़ाई लड़ रहे हैं अठतीस सालों से, उन लोगों ने क्या परेशानियां देखी और उन लोगों की क्या जजमेंट है आज अठतीस साल के बाद, वो सब इस डॉक्यूमेंट्री के अंदर दिखाया गया। तो अब हम इसको 30 अक्टूबर 2022 को Global Middas Foundation, जो हमारा youtubechannel है, इसके अंदर इसको ऑनलाइन हम रिलीज़ कर रहे हैं। उसी के साथ में तीन चार दिन हम इसको दिल्ली के अलग अलग जगहों पे दिखाएंगे, स्क्रीन करेंगे डॉक्यूमेंट्री को, ताकि जो संगत आज बड़ी हो गई है या उनको पता नहीं कि आज उनके बीते हुए कल में क्या उनके साथ घटना है, तो एक तो वो आके देख सके, प्लस एक सबक ले सके कि आज भी रिहेबिलिटेशन बहुत ज़रूरी है। और जो लोग देश में विदेश में सिख है, पंजाबीज़ हैं और अपने धर्म से जुड़े हुए हैं, वो ज़रूर सबसे पहले इन लोगों की रिहेबिलिटेशन में काम करें। जितनी भी इसके डॉक्यूमेंट्री से हम लोगों की, क्योंकि ये हमारे Global Middas Foundation पे हम रिलीज़ कर रहे हैं, इसके अंदर जितनी भी हमें डोनेशन आएगी उसका 50 परसेंट रिहेबिलिटेशन के ऊपर लगाया जाएगा इन विक्टिम्स के। उसी के साथ में मैं बताना चाहूँगा कि ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि आज अठतीस साल बाद भी इंडिपेंडेंट सिनेमा होने के बाद भी एज it is facts को सामने नहीं लाने दिया जाता। तो इसको मद्देनज़र रखते हुए अब हम लोगों ने एक डॉक्यू ड्रामा फीचर बना रहे हैं, जो ये डॉक्यू ड्रामा बनेगा, इसके अंदर हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट ऐसी कड़ियाँ जोड़ेंगे दिल्ली के अंदर, और इसी के साथ में बोकारो के अंदर भी इस तरीके से जेनोसाइड हुआ, जहाँ पे भी इस तरीके से नस्लखोरी करी गई, और इसी के साथ में कानपुर के अंदर जहाँ पर 127 ऑफिशियली दर्ज मौतें हुई, जिनको अभी 32 साल के बाद जाके 2016 में एसआईटी बनी है और उसके ऊपर भी कार्रवाई चल रही है। तो ऐसे विक्टिम्स जो कानपुर के थे, उसके साथ में जो बोकारो के थे, उन लोगों की प्लस दिल्ली के अंदर अहम घटनाएं घटी हुई, जैसे र्यूमर फैलाया गया 31 की रात को कि जितने भी सिख हैं उन्होंने पानी की टैंकियां जो हैं उसके अंदर जहर मिला दी है। साथ ही साथ में 31 की रात को ये भी फैलाया गया कि जो भी गाड़ियां पंजाब से आ रही हैं उनके अंदर सिखों ने दूसरे धर्म के लोगों को मारा है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं था। तो आज तक इस टॉपिक के ऊपर काफ़ी डॉक्यूमेंट्रीज बनी है, काफ़ी फीचर फिल्म्स भी बनी है। हमारा ऑब्जेक्टिव ये रहेगा कि ये जो इम्पोर्टेंट कड़ियाँ हैं कि कैसे केरोसिन लिया गया, उसके बाद टायर चुने गए, जब सारा public ट्रांसपोर्ट बंद था तो उसके बाद कैसे पूरे दिल्ली के अंदर टारगेट करके सिखों के इलाकों में टायर्स पहुँचे, लोड पहुँचे, केरोसिन पहुँचा। तो ये सारी चीज़ें हम अपनी उस फीचर जो फिल्म बना रहे हैं, जो डॉक्यू ड्रामा बनाएंगे हम लोग, उसके ऊपर हम दिखाएंगे। तो हम लोगों की संगत से अपील है कि पहले ये मैसेज जल्द से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से आप share करें। उसके बाद 30 अक्टूबर 2022 इंडियन स्टैंडर्ड टाइम 9 बजे ये फ़िल्म आपके लिए ऑनलाइन अवेलेबल रहेगी, ये आप देखें। और उसके साथ अगर आपको लगता है कि इस सच्चाई में और आज जो 38 साल के बाद जो सच है और जो समाज के सामने नहीं है, और ऐसी दिक्कतें जिनको आज भी लीगली भी चैलेंज करा जा रहा है बट इंसाफ नहीं मिल पा रहा, तो किस तरीके से उसको इंटरनेशनली यूनाइटेड नेशन के अंदर ले जाके जेनोसाइड लॉज के तहत टेकअप करा जाए, तो दुनिया भर के एनआरआई से और सिख कम्युनिटी से और पंजाबी कम्युनिटी से मैं अपील करूँगा कि लीगली एकजुट होके जब तक इसको यूएन में नहीं लेके जाएंगे तब तक इस चीज़ को भी एक इंसाफ नहीं मिल पाएगा, क्योंकि आज 38 साल के बाद जिनके साथ बीती, जिन्होंने ऐसे वार करे और जो एटलीस्ट सारे विटनेस थे, सबके सब 38 साल के बाद आज 60 साल के आसपास पहुंच चुके हैं। अगर और 5 साल या 10 साल इस तरीके से चलता गया तो एक तो रिहेबिलिटेशन के नाम पे सारे परिवार और ख़त्म हो रहे हैं, जो आप देखेंगे इस डॉक्यूमेंट्री के अंदर। प्लस उसके साथ में जब 10 साल के बाद कोई बचेगा ही नहीं तो इंसाफ भी मिलेगा किसको। तो मैं इस पूरी संगत से, जनरल public से अपील करता हूँ कि इसको जेनोसाइड के तौर से देखा जाए, क्योंकि इससे सबक लेना बहुत ज़रूरी है कि आगे चल के कभी भी ऐसा कुछ देश में या दुनिया भर में कहीं पे भी कुछ होता है तो उससे ये पता चले कि किस तरीके से उन लोगों की ज़िंदगियों को दोबारा रिहैब करने के अंदर दिक्कतें आ सकती हैं और तफ्तीश करने में लीगली परेशानियाँ आ सकती हैं। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।